Hello and welcome to student, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस एक बार फिर से हम मिल गए हैं एक और बेहतरीन से सेशन के साथ। तो आइए हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो मेरे बारे में, मेरा नाम है घनश्याम पारिक, आपका फिजिक्स मेंटोर। और गाइस मैंने ढेर सारे स्टूडेंट टीच किए, जिसमें से बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो ऑलरेडी गवर्नमेंट जॉब के अंदर है। यदि आप भी अपना गवर्नमेंट जॉब पाना चाहते हैं तो जुड़े रहिए मेरे साथ इस सेशन के साथ और इस बेहतरीन से प्लेटफॉर्म के साथ भी। तो आइए हम क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हमारा कंप्लीट SSC सॉल्यूशन बैच जो है वो हमने लॉन्च कर दिया है। तो कंप्लीट SSC सॉल्यूशन बैच के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आपको जाना है प्ले स्टोर के ऊपर और हमारी ऐप को डाउनलोड करना है, Rice Smart Hindi ऐप जो है आप डाउनलोड कर लेंगे और हमारे साथ डायरेक्ट जुड़ सकते हैं कंप्लीट SSC सॉल्यूशन बैच के साथ। जहां पर अगर आप मेरा कूपन कोड यूज करेंगे, मेरा कूपन कोड अगर आप यूज करते हैं यानी कि जी पी फाइव हंड्रेड का अगर यूज करेंगे आप, ठीक है, तो मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ ये कोर्स जो है वो परचेज आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके अंदर क्या रहेगा, डेली आपकी तीन घंटे की लाइव क्लास रहेगी, स्टडी मटेरियल रहेगा, डेली क्लास टेस्ट रहेंगे, वीकली असाइनमेंट टेस्ट रहेंगे, monthly exam based test, semester test, doubt clearing session और जेनरिक टॉपिक्स, ठीक है। तो ये इतनी सारी चीजें जो है यहाँ पर मिलेगी, यानी कि ये कोर्स कह सकते हैं आप कि कंटेंट से भरपूर है, ठीक है। बहुत सारा कंटेंट यहाँ पर आपको मिलने वाला है जो आपका एग्जाम जो है वो क्लियर करवाएगा, ठीक है। चलिए, आ, ये हमारी डेली की लाइव क्लास रहती है यूट्यूब के ऊपर, ठीक है। तो एक बार इस आ, को आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे, ठीक है। और उसके बाद देखिए डेली आठ बजे से लेकर और बारह बजे तक ये क्लास रहती है। उसके बाद जो है वो तीन बजे से क्लासेस फिर से स्टार्ट होती है और तीन बजे से लेकर रात को ग्यारह बजे तक जो है क्लासें वो चलती रहती है, ठीक है। तो आपको जिस क्लास के अंदर या जिस सब्जेक्ट के अंदर इनरोल होना है, ठीक है, उस आ, मैं तो कहता हूँ आप सारे ही पढ़िए, ठीक है। सारे जो हैं सब्जेक्ट वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जीएस हो गया, मैथ हो गया, चाहे रीजनिंग हो गया, चाहे आपका इंग्लिश वाला पार्ट है, ठीक है, सारे ही आपके लिए क्या रहेंगे, इंपॉर्टेंट रहेंगे। चलिए आज की क्लास का हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो आपके सामने आ रहा है। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, the value of one nanometre is, एक नैनोमीटर जो है उसकी वैल्यू क्या होती है, ठीक है। एक नैनोमीटर की वैल्यू वैसे सब लोगों को पता होती है। अगर नैनोमीटर आपसे बोला जाए तो नैनोमीटर का मतलब होता है ten raise to power minus nine, ठीक है, ten raise to power minus nine metre, ten raise to power minus nine metre होता है। ये वैल्यू सबको पता होती है, लेकिन यहां पर आपको ऑप्शन के अंदर ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। ऑप्शन के अंदर या तो आंसर आपको मीटर के अंदर दिया गया है जो कि गलत है, क्योंकि ten raise to power minus three metre नहीं होगा, क्योंकि ten raise to power minus nine metre होता है ना, तो माइनस थ्री वाला तो कट जाएगा। अच्छा, अगर सेंटीमीटर के अंदर देखें तो अगर एक सेंटीमीटर की बात करें तो क्या होता है, ten raise to power minus two metre होता है। एक सेंटीमीटर की अगर बात करें तो वो क्या होता है, ten raise to power minus two metre होता है, ठीक है। तो अगर यहां पर हम देखें तो नैनोमीटर की वैल्यू क्या आ जाएगी, नैनोमीटर की वैल्यू आ जाएगी आपकी ten raise to power minus seven centimetre, क्या आ जाएगी, सेंटीमीटर आ जाएगी। तो सेंटीमीटर के अंदर क्या क्या बनेगा, ten raise to power minus seven centimetre बनेगा, जो कि आपको ऑप्शन के अंदर नहीं गिवन है, माइनस सिक्स दे रखा है, यहां पर माइनस नाइन दे रखा है, तो ये ऑप्शन आपके नहीं बन सकते हैं। तो क्या बनेगा, ऑफकोर्स ऑप्शन सी जो है वो क्वेश्चन का क्या रहेगा, करेक्ट आंसर रहेगा।
देखिए ten raise to power minus three micrometre, ठीक है, अगर एक माइक्रोमीटर की हम बात करते हैं ना तो बराबर होता है एक माइक्रोमीटर बराबर होता है ten raise to power minus six metre, ठीक है, कितना होता है ten raise to power minus six metre. और अगर यहां पर इसको हम तोड़ के लिखे ना तो ten raise to power minus nine metre जो है उसको हम लिख सकते हैं क्या, ten raise to power minus six into में ten raise to power minus three, ठीक है, ये इतना मीटर बन जाएगा। Ten raise to power minus six metre को आप क्या बोलते हैं, एक माइक्रोमीटर बोलते हैं। तो बच क्या जाएगा आपके पास, ten raise to power minus three बच जाएगा, यानी कि एक नैनोमीटर की वैल्यू जो है वो क्या रहेगी आपकी ten raise to power minus three micrometre रहेगी, ठीक है। तो अच्छे से क्या रखेंगे, ध्यान रखेंगे, सी ऑप्शन जो है क्वेश्चन का क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा, ठीक है। एक बार आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। आ, ये आपको क्या रखना है, ध्यान रखना है, ठीक है। यूनिट कन्वर्जन जो है वो आपको आना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम्स के अंदर जो है ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहता है, पूछा भी जाता है, ठीक है। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है electron volt is unit of, electron volt जो है वो किसकी यूनिट होती है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है वो किसकी यूनिट होती है, ठीक है। चलिए देखिए, करंट की होती है या एनर्जी की होती है, पावर की होती है या फिर पोटेंशियल डिफरेंस की होती है। तो देखिए अगर हम बात करें इलेक्ट्रिसिटी के वर्क डन की, अगर वोल्ट की बात करें, ठीक है, किसकी बात करें, वोल्ट की अगर बात करें तो वोल्ट बराबर क्या होता है, वोल्ट बराबर होता है work done divide by charge. क्या होता है, work done divide by charge, ठीक है, ध्यान रखेंगे इसको। अच्छा, अगर वर्क की बात करें यहां से तो वर्क बराबर क्या हो जाएगा, वर्क आ जाएगा आपका वोल्ट इनटू में चार्ज, इनटू में क्या आ जाएगा, चार्ज आ जाएगा, इनटू में क्या आ जाएगा, चार्ज। और यहां पर जो आपका इलेक्ट्रॉन लिखा गया है, इलेक्ट्रॉन इनटू में वोल्ट लिखा गया है, इलेक्ट्रॉन का मतलब है एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर कितना चार्ज होता है, ठीक है, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर कितना चार्ज होता है इनटू में वोल्ट, तो ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट बन जाएगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी यूनिट है आपकी, वर्क की यूनिट है, किसकी यूनिट है, वर्क की यूनिट है, ठीक है। तो यहां पर वर्क तो ऑप्शन के अंदर दिया नहीं गया है, लेकिन अगर आपको ध्यान है तो वर्क और एनर्जी, अगर वर्क और एनर्जी की बात करें तो वर्क और एनर्जी और अगर हीट की बात करें, इन तीनों की यूनिट क्या होती है, सेम होती है। वर्क की यूनिट चाहे एनर्जी की यूनिट चाहे हीट की यूनिट की बात करें तो तीनों की यूनिट क्या होती है, सेम होती है। तो यहां पर ऑप्शन के अंदर आपको वर्क तो कहीं नहीं, नहीं दिया गया है, लेकिन एक ऑप्शन आपको दे रखा है एनर्जी, तो बी ऑप्शन जो है क्वेश्चन का क्या बन जाएगा, राइट आंसर बन जाएगा, ठीक है। बी ऑप्शन क्या है क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगर हम बात करें इलेक्ट्रॉन वोल्ट की, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट की अगर बात करें तो वो होता है 1.6 point six into ten raise to power minus nineteen joule. इतने जूल एनर्जी अगर आपके पास है तो उसको क्या बोलेंगे, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी बोलेंगे। क्या बोलेंगे, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, 1.6 point six into ten raise to power minus nineteen coulomb. तो अच्छे से क्या रखेंगे, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
30 degree Celsius is equal to कितने केल्विन के बराबर होगा, ठीक है। 30 डिग्री सेल्सियस जो है वो कितने केल्विन के बराबर होगा, यहां पर 303 के होगा, माइनस टू फोर्टी थ्री के होगा, या 130 के होगा, या फिर माइनस थर्टी केल्विन के बराबर होगा, ठीक है। तो देखिए यहां पर आपसे सीधा सीधा क्या पूछा गया, सेल्सियस से आपको क्या बनाना है, केल्विन बनाना है। सेल्सियस से क्या बनाना है आपको, केल्विन बनाना है, ठीक है। तो जब भी आपके पास कोई डिग्री सेल्सियस के अंदर टेम्परेचर दिया गया हो, उसको अगर आपको केल्विन के अंदर कन्वर्ट करना हो तो आप क्या करेंगे, उसके अंदर 273 क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, ठीक है। जैसे ही 273 ऐड करेंगे वैसे 273.15 होता है, ठीक है। लेकिन हम क्या लगा रहे हैं, अप्रोक्सीमेशन लगा रहे हैं, 273 ऐड करें, ठीक है, पॉइंट पंद्रह को हम छोड़ रहे हैं, पॉइंट वन फाइव को हम छोड़ रहे हैं। तो क्या करेंगे, डिग्री सेल्सियस के अंदर 273 जैसे ही ऐड करेंगे तो वो किसके अंदर चेंज हो जाएगा, केल्विन के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। और यहां पर कितना है, 30 डिग्री सेल्सियस आपको दिया गया है, प्लस में क्या कर देंगे, प्लस में आप कर देंगे दो सौ तिहत्तर, दो सौ तिहत्तर कर देंगे तो ये किसके अंदर आ जाएगा, केल्विन के अंदर टेम्परेचर बन जाएगा। और जैसे ही 273 के अंदर हम ऐड करेंगे 30 को तो ये बन जाएगा 303 केल्विन। क्या बन जाएगा, 303 केल्विन। 303 केल्विन क्या हुआ, क्वेश्चन का राइट आंसर हुआ ए ऑप्शन, ठीक है। ए ऑप्शन क्या हुआ क्वेश्चन का, बिल्कुल राइट आंसर होगा। 303 क्या बनेगा, केल्विन बनेगा, ठीक है। तो केल्विन से तो आपको डिग्री सेल्सियस से केल्विन अगर बनाना है तो आपको फॉर्मूला मिल गया, लेकिन इसके साथ साथ आप ये भी याद रखेंगे कि अगर आपको फारेनहाइट से क्या बनाना है, डिग्री सेल्सियस बनाना है, क्या बनाना है, फारेनहाइट से डिग्री सेल्सियस अगर बनाना है आपको, तो आप क्या रखेंगे, याद रखेंगे F is equal to क्या होता है, F क्या है, फारेनहाइट के अंदर कितना टेम्परेचर है, ठीक है, वो होता है आपका nine by five degree Celsius plus में क्या आएगा, 32 आएगा, प्लस में क्या आएगा, 32। तो ये फॉर्मूला लगाकर आप फारेनहाइट को डिग्री सेल्सियस के अंदर कन्वर्ट कर सकते हो। फारेनहाइट का मतलब यहां पर जितना फारेनहाइट के अंदर टेम्परेचर होगा और डिग्री सेल्सियस यहां पर कितना डिग्री सेल्सियस के अंदर टेम्परेचर है, ठीक है। तो ये भी क्या रखेंगे, ध्यान रखेंगे, F is equal to nine by five C plus में बत्तीस और साथ में क्या रखेंगे, केल्विन इज इक्वल टू क्या होता है, डिग्री सेल्सियस प्लस में 273, ठीक है। तो अच्छे से क्या रखेंगे, माइंड में रखेंगे। और इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो सी बनेगा आपका 303 केल्विन। चलिए <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the difference in temperature between two bodies is 30 degree. दो बॉडी है आपके पास जिनके टेम्परेचर में डिफरेंस कितना है, 30 डिग्री का है, 30 degree centigrade. What is the difference in degree Fahrenheit, degree Fahrenheit के अंदर ये डिफरेंस कितना बनेगा, ठीक है, डिग्री फारेनहाइट के अंदर ये डिफरेंस कितना बनेगा, तो ये आपको बताना है कितना बनेगा, 72 बनेगा, 54 बनेगा, 64 बनेगा या फिर 86 बनेगा, ठीक है। आ, तो एक बार देखिए, दो पिंडों के तापमान में जो 30 डिग्री सेंटीग्रेड का अंतर है तो डिग्री फारेनहाइट में यह अंतर कितना बनेगा। तो एक बात का आपको ध्यान रखना है, अगर हम डिग्री सेल्सियस पैमाने की बात करते हैं या फिर फ़ारेनहाइट पैमाने की हम बात करते हैं, ठीक है, तो देखिए किस तरह से अगर डिग्री सेल्सियस स्केल की हम बात करें और एक साइड हम बात करते हैं फ़ारेनहाइट स्केल की, तो यहां पर आपको क्या चेक करना है, आपको पानी का बॉइलिंग पॉइंट और पानी का मेल्टिंग पॉइंट, ठीक है, ये चेक कर लेना है आपको, ठीक है। इसके अंदर जो डिग्री सेल्सियस वाला पैमाना है ना हमारा, इसके अंदर जीरो से लेकर हंड्रेड तक चलता है, ठीक है। जीरो डिग्री सेल्सियस होता है आपका पानी का मेल्टिंग पॉइंट और हंड्रेड डिग्री सेल्सियस क्या है, पानी का बॉइलिंग पॉइंट है। इसी तरह से अगर फ़ारेनहाइट स्केल में यही रीडिंग देखें ना हम, तो ये आएगी थर्टी टू से लेकर दो सौ बारह तक, ठीक है, टू वन टू तक। तो यहां पर जो डिफरेंस आता है ना, यहां पर देखिए बीच में कितनी यूनिट आ गई, सौ आपका यूनिट आता है, ठीक है, और यहां पर कितना आता है, यहां पर एक सौ अस्सी यूनिट आता है। यानी कहने का मतलब सौ जो इसकी यूनिट है उसकी वैल्यू इसके अंदर कितनी है, एक सौ अस्सी यूनिट है, ठीक है, एक सौ अस्सी क्या है, यूनिट है। अगर डिग्री सेल्सियस वाले के अंदर देखें तो सौ यूनिट की वैल्यू क्या है, फ़ारेनहाइट के अंदर एक सौ अस्सी यूनिट की वैल्यू है वो, ठीक है। तो अगर एक यूनिट की मैं वैल्यू चाहूं तो एक यूनिट की वैल्यू मेरी आ जाएगी एक सौ अस्सी डिवाइड बाय हंड्रेड आ जाएगी। अब मुझे क्या चाहिए, डिफरेंस दिया गया मुझे थर्टी डिग्री का, कितना डिफरेंस दिया गया है, थर्टी डिग्री का डिफरेंस दे रखा है। तो अगर थर्टी डिग्री की मैं वैल्यू देखूं, थर्टी की मैं वैल्यू देखूं तो क्या आ जाएगा एक सौ अस्सी, एक बार इसको इस साइड लिखते हैं, ठीक है, एक यूनिट की वैल्यू ये आ गई, तो थर्टी की वैल्यू क्या आएगी, थर्टी की वैल्यू ये आ जाएगी, थर्टी is equal, thirty degree की वैल्यू क्या आएगी, इज इक्वल टू आएगी आपकी वन एटी। थर्टी जो यूनिट आपका डिफरेंस दिया गया है क्या आएगी, वन एटी डिवाइड बाय हंड्रेड कर देंगे, इंटू में क्या आ जाएगा, इंटू में आ जाएगा आपका थर्टी, ठीक है। एक जीरो से आपका एक जीरो ये कट गया, एक जीरो से आपका एक जीरो एक कट गया, यानी कि जो वैल्यू आएगी वो आपकी कितनी आएगी, अठारह गुना में तीन, ठीक है, एटीन इंटू में थ्री, और एटीन इंटू में थ्री कितना होता है, फिफ्टी फोर। तो ध्यान रखेंगे अच्छे से, क्या रखेंगे, याद रखेंगे, fifty four is the right answer. एक बार फिर से समझ लीजिए कैसे किया है कि अगर डिग्री सेल्सियस स्केल की हम बात करें तो यहां पर ये जो स्केल है वो जीरो से लेकर सौ तक चलता है आपका, और फ़ारेनहाइट वाला देखें तो थर्टी टू से लेकर दो सौ बारह तक, ठीक है। तो इसका जो सौ यूनिट है वो इसके एक सौ अस्सी यूनिट के बराबर है, तो इसका एक यूनिट अगर देखें तो वो बराबर हुआ एक सौ अस्सी डिवाइड बाय हंड्रेड के, और यहां पर हमें थर्टी डिग्री का डिफरेंस दिया गया है तो थर्टी की वैल्यू क्या होगी, एक सौ अस्सी डिवाइड बाय हंड्रेड कर देंगे, इंटू में थर्टी कर देंगे, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका जीरो से जीरो यहां पर कट गया, तो एटीन इंटू क्या आएगा, थ्री आएगा, और क्या आएगा fifty four, fifty four is the right answer. यानी कि जो फ़ारेनहाइट वाला स्केल है उसके अंदर यही डिफरेंस क्या रहेगा, फिफ्टी फोर डिग्री करेगा, क्या रहेगा, फिफ्टी फोर डिग्री करेगा, ठीक है। ध्यान रखेंगे अच्छे से, क्या रखेंगे, याद रखेंगे, B option is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया आपसे, Khalistan are also known as heat waves.
किस वेव को हम हीट वेव के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, कौन सी वेव जो है उनको हम हीट वेव भी बोलते हैं। तो आपको आ, सबसे पहले तो ये याद आना चाहिए कि हमारे पास आ, सात क्या है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, जो आ, सात तरह की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है जो कहां से आती है, सन से आती है। सबका नाम और आ, जो ऑर्डर है वो आपको क्या होना चाहिए, याद होना चाहिए, ठीक है। जैसे अगर फिलहाल फर्स्ट की हम बात करें तो सबसे पहले आती है आपका गामा, ठीक है, उसके बाद क्या आती है आपकी एक्सरे आती है, उसके बाद यूवी रेज आती है, उसके बाद आती है आपका विजुअल रीजन, ठीक है, यानी कि इसी को आप क्या बोलते हैं, लाइट बोलते हैं, क्या बोलते हैं, लाइट, ठीक है। उसके बाद आती है आपकी इंफ्रारेड, उसके बाद इंफ्रारेड के बाद आती है आपकी माइक्रोवेव, और माइक्रोवेव के बाद क्या आती है, रेडियो वेव आती है। माइक्रोवेव के बाद क्या आती है, रेडियो वेव आती है, ठीक है। तो इतना पैटर्न क्या रखेंगे, ध्यान रखेंगे, गामा से लेकर रेडियो तक। अब यहां पर आपको ध्यान क्या रखना है, यहां पर आपको ध्यान रखना है इसके ट्रेंड का। अगर रेडियो वेव की देखें तो रेडियो वेव की लेमडा जो होती है ना वो क्या होती है, मैक्सिमम होती है। लेमडा बोले तो वेवलेंथ, ठीक है, लेमडा बोले तो वेवलेंथ या तरंग दैर्ध्य बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, तरंग दैर्ध्य। और अगर इसकी फ्रीक्वेंसी देखें तो फ्रीक्वेंसी इसकी क्या होती है, मिनिमम होती है, ठीक है, फ्रीक्वेंसी क्या होती है इसकी, मिनिमम होती है। और साथ में अगर इसकी एनर्जी देखें तो एनर्जी भी क्या होती है, मिनिमम होती है, क्योंकि एनर्जी इज इक्वल टू क्या होता है, एच इंटू में फ्रीक्वेंसी, एच इंटू में क्या होता है, फ्रीक्वेंसी। तो फ्रीक्वेंसी इसकी मिनिमम है तो एनर्जी भी इसकी क्या होगी, मिनिमम होगी। और यहां पर अगर गामा को देखें तो गामा की जो लैम्डा होती है वो क्या होती है, मिनिमम होती है, ठीक है। गामा की जो तरंग दैर्ध्य होती है वो क्या होती है, मिनिमम होती है। और अगर फ्रीक्वेंसी की बात करें तो वो क्या होती है, मैक्सिमम होती है, ठीक है। और इसीलिए गामा के अंदर क्या होती है, मैक्सिमम एनर्जी भी होती है, ठीक है। अगर एनर्जी की बात करें तो यहां पर क्या होगी, मैक्सिमम होगी, ठीक है। तो ये ट्रेंड आपको क्या रखना है, ध्यान रखना है, ठीक है, अच्छे से क्या रखना है, याद रखना है। Gamma, x ray, UV, visual region, infrared, microwave और रेडियो वेव, ठीक है, ये आपको क्या रखना है, याद रखना है। अच्छा, क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया कि कौन सी को हीट वेव बोलते हैं, तो हीट वेव बोलते हैं इंफ्रारेड को। किसको बोलते हैं, इंफ्रारेड। इंफ्रारेड जो है ना, इसको क्या बोलते हैं, इसको हीट वेव भी बोलते हैं, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, हीट वेव बोलते हैं। तो क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा आपका, सी, ठीक है। सी जो है यहां पर अवरक्त जो किरणें हैं उनको क्या बोलते हैं आप, हीट वेव भी बोलते हैं, क्योंकि इनके पास क्या होती है, मैक्सिमम हीट कैपेसिटी होती है, ठीक है। यानी किसी चीज को गर्म करने की क्षमता जो है सबसे ज्यादा किसके अंदर होती है, इंफ्रारेड के अंदर होती है, ठीक है, इसलिए क्या बोलते हैं इनको, हीट वेव बोलते हैं। तो अच्छे से क्या रखेंगे, माइंड में रखेंगे, अच्छे से क्या रखेंगे, याद रखेंगे, ठीक है। इनका ट्रेंड भी आपको क्या रखना है, याद रखना है। कई बार बहुत बहुत सारे तरह के क्वेश्चन यहां से पूछे जाते हैं, किसकी एनर्जी ज्यादा है, किसकी वेवलेंथ ज्यादा है, या फिर आपको चार जैसे वेव दे दी, ठीक है, और आपसे पूछा गया कि इनका जो ट्रेंड है, इनका जो ट्रेंड बनेगा वो किस तरह से बनेगा, ठीक है। एनर्जी का पूछ लिया या फिर वेवलेंथ का पूछ लिया या फिर फ्रीक्वेंसी का पूछ लिया, ठीक है। तो किसी तरह का ट्रेंड जो आपसे पूछा जा सकता है, या फिर आपको एक एक वेव के बारे में पूछा जा सकता है। तो अच्छे से क्या रखेंगे, माइंड में रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, What is the colour of light emitted by sun? Sun के द्वारा जो इमिटेड लाइट है ना, उसका कलर कैसा होता है, उसका कलर कैसा होता है, ठीक है। मैंने बहुत बार ये क्वेश्चन जो है ना ऑफलाइन क्लास के अंदर पूछा हुआ है, ठीक है। ऑफलाइन क्लास के अंदर जब भी मैंने ये क्वेश्चन पूछा है मुझे एक आंसर मिला है रेड। कौन सा आंसर मिला है? रेड। लेकिन ध्यान रखेंगे कि रेड जो है ना वो आपको स्कैटरिंग के कारण नजर आता है, ठीक है। सन का कलर जो है ना वो शाम के टाइम या सुबह के टाइम रेड कलर का नजर आता है, क्योंकि स्कैटरिंग ऑफ लाइट होता है वहां पे। क्या होता है? स्कैटरिंग ऑफ लाइट के कारण रेड नजर आता है, ठीक है। लेकिन ध्यान रखेंगे कि सन की जो लाइट है उसका कलर रेड नहीं होता, जबकि कैसा होता है? व्हाइट होता है, ठीक है। कैसा कलर होता है? सन की लाइट अगर बात करें तो सन की लाइट का कलर कैसा है? व्हाइट कलर की लाइट होती है, ठीक है। व्हाइट कलर का जो लाइट है वो इमिट करता है सन, ठीक है। और इसी व्हाइट कलर के अंदर आपके सात कलर होते हैं। कितने कलर होते हैं? सात कलर होते हैं। और सात कलर का पैटर्न अगर देखिए आप तो वो कौन सा होता है आपका? विबग्योर, ठीक है, और विबग्योर। और इस सफेद लाइट को, ये जो व्हाइट लाइट है आपकी, इसको सात कलर में तोड़ता कौन है? वो काम करता है आपका प्रिज्म। और ये जो प्रोसेस है आपका व्हाइट कलर की लाइट को सात कलर की अलग अलग लाइट के अंदर तोड़ना, स्प्लिट करवाना, इसको आप डिस्पर्जन ऑफ लाइट बोलते हैं, प्रकाश का विक्षेपण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्रकाश का विक्षेपण बोलते हैं। तो ध्यान रखेंगे सन जो लाइट इमिट करता है उसका कलर कैसा होता है? व्हाइट होता है, लेकिन वो सात कलरों के अंदर टूट जाती है किसके द्वारा? प्रिज्म के द्वारा। और इसी प्रोसेस को आप क्या बोलते हैं? डिस्पर्जन। उस फिनोमिना का नाम क्या है? डिस्पर्जन ऑफ लाइट है, ठीक है। तो अच्छे से क्या रखेंगे? ध्यान रखेंगे। और ये पैटर्न भी क्या रखेंगे? ध्यान रखेंगे, विबग्योर, ठीक है। अगर विबग्योर को आप ध्यान से देखें ना, अगर विबग्योर को आप ध्यान से देखें तो विबग्योर के अंदर आपके सात कलर हैं। कितने कलर है? सात यहां पर कलर हैं, ठीक है। Violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड, ठीक है। रेड जो कलर होता है ना, इसकी वेवलेंथ क्या होती है, इसकी लेमडा क्या होती है? मैक्सिमम होती है, ठीक है। और इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है? फ्रीक्वेंसी होती है इसकी मिनिमम। और इसकी एनर्जी अगर आपसे पूछे तो एनर्जी इसकी क्या होती है? मिनिमम होती है। लेकिन वहीं पर अगर आपसे पूछे वॉयलेट के बारे में तो वॉयलेट की लेमडा जो होती है ना वो मैक्सिमम होती है, सॉरी लेमडा क्या होती है? मिनिमम होती है। और अगर एफ, एफ की बात करें तो वो क्या होती है? मैक्सिमम होती है। फ्रीक्वेंसी क्या होती है? मैक्सिमम होती है। और एनर्जी की बात करें वो भी क्या होती है? मैक्सिमम होती है। तो अच्छे से क्या रखेंगे? माइंड में रखेंगे, ये ट्रेंड आप ध्यान रखेंगे विबग्योर के अंदर, ठीक है। यानी कि सबसे ज्यादा अगर वेवलेंथ की बात करें तो वो रेड की होती है, उसके बाद ऑरेंज की आएगी, उसके बाद येलो की, उसके बाद ग्रीन की, उसके बाद ब्लू की, उसके बाद इंडिगो की, उसके बाद वॉयलेट की। लेकिन अगर फ्रिक्वेंसी का पैटर्न आपसे पूछता है तो क्या हो जाएगा? अपोजिट हो जाएगा। सबसे ज्यादा किसकी होती है? वॉयलेट की, उसके बाद इंडिगो की, उसके बाद ब्लू की, उसके बाद ग्रीन की, उसके बाद येलो की, उसके बाद ऑरेंज की और उसके बाद रेड की आएगी आपकी। तो अच्छे से क्या रखेंगे, इसको माइंड के अंदर रखेंगे। एक बार स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हैं। चलिए <clears throat> तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? सफेद। सन के द्वारा जो इमिटेड लाइट है उसका कलर कैसा होता है? सफेद होता है, व्हाइट होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the total number of image formed by two plane mirror inclined at 30 degree to each other, यानी कि दो प्लेन मिरर को आपने 30 डिग्री के ऊपर रखा हुआ है, ठीक है, 30 डिग्री का कोण बना के और दो प्लेन मिरर को आपने रख दिया है और उनके बीच में क्या रख दिया है, कोई ऑब्जेक्ट रख दिया है, ठीक है, तो उसके कितनी इमेजेस यहां पर बनेंगी ये आपको बताना है। जैसे मान लीजिए कि एक प्लेन मिरर मेरा ये है, ठीक है, और एक प्लेन मिरर मेरा ये है, इन दोनों को मैंने 30 डिग्री का एंगल बना के रख दिया, ठीक है, इन दोनों को मैंने 30 डिग्री का एंगल बना के रख दिया, ये 30 डिग्री का एंगल है यहाँ पर, ठीक है। तो नंबर ऑफ इमेजेस अगर आपको निकालने हैं तो उसके लिए आपको फॉर्मूला एक ध्यान रखना है कि नंबर ऑफ इमेजेस एन अगर आपको निकालना है तो वो होता है आपका 360 डिवाइड बाय थीटा, और ये थीटा यहां पर क्या है, ये थीटा यहां पर एंगल बिटवीन टू मिरर, ठीक है, एंगल बिटवीन टू मिरर, दोनों मिरर जो हैं वो कितने एंगल पे आपने लगा रखे हैं, ठीक है। तो यहां पर एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, एन की वैल्यू आ जाएगी आपके 360 डिवाइड बाय कर देंगे, 30 से डिवाइड कर देंगे तो 0 से 0 कट गया आपका, 36 डिवाइड बाय 3 ये आ जाएगा आपका 12 पे कटेगा, 12 तीन छत्तीस होता है तो 12, ठीक है, कितना आ जाएगा, 12 आ जाएगा। ऑप्शन के अंदर आपको 12 दे रखा है, ठीक है, और बच्चे क्या करते हैं, बच्चे यही ऑप्शन सेलेक्ट करके आते हैं, 12 जो है वो सेलेक्ट कर देते हैं। लेकिन ध्यान रखेंगे नंबर ऑफ इमेजेस हमेशा क्या बनेगी, ओड बनेगी, क्या बनेगी, ओड बनेगी, विषम संख्या के अंदर आएगा आंसर जो भी आएगा आपका वो विषम संख्या के अंदर आएगा। अगर बाय the way आपका आंसर जो है वो सम संख्या के अंदर आता है, जैसे यहां पर आंसर आपका 12 आ रहा है, ठीक है, तो आप क्या कर देंगे, एक माइनस करके लिखेंगे, क्या लिखेंगे, एक माइनस करके लिखेंगे, तो ऑप्शन आपका कौन सा ठीक होगा, ऑप्शन आपका ए ऑप्शन जो है वो राइट आंसर होगा आपका 11, ठीक है। कितने नंबर ऑफ इमेजेस बनेंगे आपके, 11 बनेंगे, ठीक है। जैसे आपका आंसर 12 आ रहा है यहां पर, ठीक है, तो एक आपने माइनस करके लिखना है क्योंकि इवन नंबर के अंदर आपको ऑप्शन नहीं सिलेक्ट करना है, ओड नंबर के अंदर आएगा, ठीक है। और अगर बाई चांस आपका आंसर जो है वो इस फॉर्मूले से ओड नंबर के अंदर आ जाए, जैसे आपको कहे कि दो मिरर के बीच 120 का एंगल है, कितना एंगल है, 120 डिग्री का एंगल जैसे दे रखा है आपको, ठीक है, तो क्या करेंगे आप एन निकालने के लिए 360 डिवाइड बाय 120 करेंगे, तो 0 से 0 कट गया, 12 से 3 पे आ गया आपका, ठीक है, तो 3 आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसमें ना तो आपको कुछ ऐड करना है ना आपको कुछ घटाना है, ठीक है, यही आंसर आपका बन जाएगा 3, ठीक है। लेकिन जब इवन नंबर के अंदर आएगा तो क्या करेंगे आप, एक माइनस करके लिख देंगे, यानी कि क्या बनेंगे, 11 इमेजेस बनेंगे, ठीक है। तो ए ऑप्शन जो है क्वेश्चन का क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा, ठीक है। अच्छे से क्या रखेंगे, माइंड में रखेंगे। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Which is the most popular coal in commercial use. Commercial use के अंदर सबसे जो uh, ज्यादा यूज किया जाता है, ठीक है, मोस्ट पॉपुलर कौन सा है uh, इसमें से बताना है आपको। बिटुमिन्स है, एंथ्रासाइट है, पिट है या फिर लिग्नाइट, या फिर लिग्नाइट है। तो अच्छे से क्या रखेंगे, माइंड के अंदर रखेंगे। देखिए कुछ लोग जो है ना आंसर एंथ्रासाइट को करेंगे, लेकिन ध्यान रखेंगे एंथ्रासाइट जो है ना वो बेस्ट क्वालिटी का कोल है, ठीक है। बेस्ट क्वालिटी का जो कोल है वो क्या है आपका एंथ्रासाइट है। लेकिन आ, इसका अगर बात करें मोस्ट पॉपुलर कोल की, यहां पर बात पूछी है आपको, बेस्ट क्वालिटी का कोल नहीं पूछा गया, आपको पूछा गया है क्या मोस्ट पॉपुलर कोल कौन सा है जो इंडस्ट्री के अंदर यूज किया जाता है, ठीक है। तो वो कौन सा होगा आपका, वो होगा बिटुमिन्स, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे ये ऑप्शन जो है क्वेश्चन का क्या होगा, राइट आंसर होगा। पिट जो है वो सबसे घटिया किस्म का कोयला है, ठीक है। सबसे घटिया जो कोयला है वो कौन सा है, वो है आपका पिट। लेकिन सबसे अच्छी किस्म का कोयला जो होता है कौन सा होता है, वो एंथ्रासाइट होता है, ठीक है। और अगर बात करें बिटुमिन्स की, तो बिटुमिन्स जो है ना वो इंडस्ट्री सबसे ज्यादा यूज किया जाने वाला कोयला है, ठीक है। तो अच्छे से क्या रखेंगे, माइंड के अंदर रखेंगे बिटुमिन्स, ये ऑप्शन जो होगा क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। लेकिन यहां पर अगर क्वेश्चन आपसे ऐसा पूछ लेता कि which is the best quality coal, तो वो कौन सा होता, वो होता एंथ्रासाइट, ठीक है। और सबसे जो घटिया किस्म का कोयला है वो कौन सा है, वो है पिट, ठीक है। अच्छे से क्या रखेंगे, माइंड में रखेंगे, दिल और दिमाग के अंदर क्या रखेंगे, फिट रखेंगे इस बात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Who founded the value of G. G की वैल्यू जो है वो किसने फाइंड की है? ये जी भी आपके फिजिक्स के अंदर दो तरह के आते हैं, एक जी आपका ये आता है जिसको आप स्मॉल लेटर के अंदर लिखते हैं, और एक जी आपका ये आता है जी बड़े वाला जी, ठीक है, यानी कि जो कैपिटल लेटर के अंदर आप लिखते हैं। अगर दोनों की वैल्यू की मैं बात करूं तो इसकी वैल्यू होती है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर इसकी वैल्यू होती है। लेकिन इसकी वैल्यू की अगर बात करें तो इसकी वैल्यू होती है 6.67 into ten raised to power minus eleven newton metre square per KG square, ठीक है, ये होती है इसकी value nine six point six seven into ten raised to power minus eleven newton metre square per KG square, ये क्या होती है, इसकी वैल्यू होती है, ठीक है। तो यहां पर याद रखेंगे जी की वैल्यू। अच्छा, इसके अलावा अगर इस जी की अगर बात करते हैं, छोटे जी की, स्मॉल जी की बात करते हैं, तो इसको बोलते हैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। क्या बोलते हैं, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। और अगर इस जी की हम बात करें, बड़े जी की बात करें, तो इसको बोलते हैं यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट बोलते हैं इसको, ठीक है। इसके अलावा अगर और फर्क देखें हम, तो इस जी की जो वैल्यू है ना, ये 9.8 मीटर पर सेकंड के दिया गया है, लेकिन इसकी वैल्यू जो है ना वेरी कर जाती है, ठीक है। अगर आप अर्थ से ऊपर चले जाएंगे तो क्या कर जाएगी, इसकी वैल्यू वेरी कर जाएगी, या फिर आप अर्थ के नीचे चले गए, ठीक है, डेप्थ के अंदर चले गए, तो जी की वैल्यू वेरी कर जाएगी। इसके अलावा अगर देखिए पोल के ऊपर इसकी वैल्यू मैक्सिमम होती है, इक्वेटर के ऊपर इसकी वैल्यू मिनिमम होती है, ठीक है। सेंटर ऑफ अर्थ के ऊपर अगर देखिए तो इस जी की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, ठीक है। G acceleration due to gravity की बात कर रहा हूं मैं, जी की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। तो ये जी जो है ना वेरी करता रहता है, लेकिन ये वाला जी जो है ना इसकी वैल्यू, क्योंकि इसको क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट बोलते हैं, इसकी वैल्यू जो है वो कभी भी वेरी नहीं करती है, ठीक है।
ना मीडियम का कोई फर्क पड़ता है, आप कहीं भी चले जाएं इस जी की वैल्यू जो है वो यही रहने वाली है। इसीलिए जो आपका लॉ ऑफ ग्रेविटेशन है उसको क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन बोलते हैं, क्योंकि इसकी वैल्यू जो है वो मीडियम पे डिपेंड नहीं करती है, ना किसी हाइट पे डिपेंड करती है। जी की वैल्यू उतनी ही रहेगी, ये कभी भी चेंज नहीं होता है। और इसकी वैल्यू जो है वो फाइंड की है हेनरी कैवेंडिश ने। किसने फाइंड की है, हेनरी कैवेंडिश ने। तो ध्यान रखेंगे ए ऑप्शन जो है क्वेश्चन का क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा, हेनरी कैवेंडिश। ठीक है, बहुत सारे लोगों को ये लग रहा होगा कि आइजैक न्यूटन ने किए, लेकिन न्यूटन ने क्या दिया है, न्यूटन ने लॉ ऑफ ग्रेविटेशन दिया है। ठीक है, यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन किसने दिया है, न्यूटन ने दिया है। और अगर ग्रेविटेशन लॉ की बात करें तो वो क्या होता है, F is equal to G M one M two divide by R square. ठीक है, ये क्या है, यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन जो किसने दिया था, न्यूटन ने दिया था। लेकिन वैल्यू किसने फाइंड की जी की, वो हेनरी कैवेंडिश ने। तो अच्छे से क्या रखेंगे, माइंड में रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the numerical value of physical quantity. Physical quantity की न्यूमेरिकल जो वैल्यू दी गई है आपको वो क्या होती है, रेफरेंस uh, होता है या फिर डायरेक्शन uh, होती है या फिर डिस्टेंस होता है या फिर मैग्नीट्यूड होता है, संदर्भ होता है यानी कि uh, निर्देशन होता है या फिर दूरी होती है या फिर परिमाण होता है। जो वैल्यू आपको दी जाती है, देखिए uh, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी लिखने के लिए हमें तीन चीजें चाहिए होती है। ठीक है, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी जब हमें, हमें लिखनी होती है तो तीन चीजें हमें चाहिए होती है। ठीक है, कुछ क्वांटिटीज के अंदर दो चीजें हमें चाहिए होती है। ठीक है, जैसे मान लीजिए कोई भी फिजिकल क्वांटिटी आप लिख रहे हैं, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी आप लिख रहे हैं तो आपको तीन चीजें कौन सी कौन सी चाहिए। एक तो चाहिए होता है साइन, कौन सा चाहिए होता है साइन, प्लस या माइनस। हम आगे उसकी क्या लगा देते हैं, प्लस या माइनस लगा देंगे। प्लस में एक लिखेंगे हम वैल्यू, क्या लिखेंगे, वैल्यू लिखेंगे उसकी, और एक साथ में प्लस में क्या लिखेंगे हम, उसकी यूनिट लिखेंगे। क्या लिखेंगे, इसकी यूनिट लिखेंगे। देखिए ये प्लस माइनस लिखेंगे पहले, उसके बाद वैल्यू लिखेंगे, उसके बाद क्या लिखेंगे, यूनिट लिखेंगे। अगर ये प्लस माइनस किसी क्वांटिटी के आपको आ, किसी क्वांटिटी के अंदर आपको नहीं लिखना पड़ रहा है, प्लस या माइनस जिस क्वांटिटी के अंदर आपको लिखना पड़ रहा है उसको आप वेक्टर क्वांटिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, वेक्टर क्वांटिटी। और अगर ये प्लस माइनस आपको किसी क्वांटिटी के अंदर नहीं लिखना पड़ रहा है तो उसको आप स्केलर क्वांटिटी बोलते हैं। ठीक है, तो स्केलर क्वांटिटी अगर लिखनी है तो हमें सिर्फ दो ही चीजें चाहिए स्केलर क्वांटिटी के लिए। कौन सी कौन सी चाहिए, या तो वैल्यू चाहिए या फिर क्या चाहिए, यूनिट चाहिए। ठीक है, वैल्यू और यूनिट चाहिए। लेकिन वेक्टर क्वांटिटी लिखनी है तो तीनों चीजें चाहिए, क्योंकि वेक्टर क्वांटिटी के अंदर क्या होती है, डायरेक्शन होती है, और ये प्लस माइनस साइन जो है ना वो किसको बताते हैं, डायरेक्शन को बताते हैं। ठीक है, लेकिन ये वैल्यू जो होती है ना फिजिकल क्वांटिटी, कोई भी जो न्यूमेरिकल वैल्यू होती है, ठीक है, जैसे मैंने लिख दिया थर्टी केजी, जैसे मैंने क्या लिख दिया थर्टी केजी, तो ये केजी जो है ना ये यूनिट है और ये एक कंपैरिजन है। ठीक है, और ये थर्टी जो है ना ये एक वैल्यू है, ये क्या बताती है, उसका परिमाण बताती है कि वो कितना है। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे कि कोई भी फिजिकल क्वांटिटी के अंदर न्यूमेरिकल वैल्यू होती है, न्यूमेरिकल वैल्यू वो क्या बताती है आपको, मैग्नीट्यूड के बारे में बताती है कि उसका परिमाण क्या है। ठीक है, ध्यान रखेंगे ना अच्छे से, क्या रखेंगे, याद रखेंगे। और अगर आपको पूछा जाए कि ये जो साइन होते हैं ना ये क्या बताते हैं आपको, तो साइन बताता है डायरेक्शन। क्या बताता है, डायरेक्शन।
और अगर आपसे यूनिट की बात पूछी जाए कि यूनिट आपको क्या बताता है, तो यूनिट बताता है आपको रेफरेंस। क्या बताता है? रेफरेंस बताता है। ध्यान रखेंगे ना अच्छे से, क्या रखेंगे? माइंड में रखेंगे। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In straight line motion which is correct? Straight line motion के अंदर कौन सा जो है वो करेक्ट है? हाँ, distance is always equal to displacement, distance may or may not be equal to displacement, distance always greater than displacement, ये तो देखो कट जाएगा। सी ऑप्शन जो है वो आंसर आपका नहीं बन सकता है, क्योंकि हमेशा distance always greater than displacement ये तो कभी नहीं हो सकता। Distance always less than displacement, हाँ देखिए ऑलवेज वाली तो सारी टर्म आपकी कट जाएगी, ठीक है। क्यों कट जाएगी उसका कारण है, ऑलवेज नहीं हो सकता, ऑलवेज इसके अंदर भी दे रखा है तो ये भी कट जाएगा। तो स्ट्रेट लाइन मोशन के अंदर distance is always equal to displacement, always वाली चीजें जो है वो कट जाएगी। बी ऑप्शन क्या बनेगा क्वेश्चन का? राइट आंसर बनेगा। बी ऑप्शन क्या बनेगा क्वेश्चन का? राइट आंसर बनेगा। देखिए क्यों ऐसा हो रहा है, इसको थोड़ा समझने की कोशिश कीजिए। डिस्टेंस जो होती है ना वो क्या होती है, वो एक्चुअल पाथ होती है जो आपने ट्रेवल किया है, ठीक है। जैसे एक्चुअल पाथ आपने क्या ट्रेवल किया है वो आपका क्या होता है, डिस्टेंस होता है। लेकिन डिस्प्लेसमेंट होता है कि आपकी इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच में मिनिमम डिस्टेंस कितनी है, ठीक है। आपकी इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच में मिनिमम जो डिस्टेंस है उसको क्या बोलते हैं आप, डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि आप ए से लेकर और कहीं बी तक जा रहे हैं, ठीक है, आपने ए से लेकर बी तक ये वाला पाथ अपनाया, ठीक है, इस पाथ से आप बी तक चले गए, ये तो आपकी क्या है, डिस्टेंस है, ये तो क्या है आपकी डिस्टेंस है, ठीक है। और यहां से लेकर और यहां तक की जो मिनिमम ये मिनिमम जो दूरी है उसको आप क्या बोलते हैं, ये क्या है, डिस्प्लेसमेंट है। अच्छा, क्या आप ये वाला पाथ नहीं अपना सकते थे? ये वाला पाथ भी तो आप ले सकते थे ना, तो ये तो डिस्टेंस भी है साथ में, ये तो क्या है, डिस्टेंस भी है साथ में, डिस्प्लेसमेंट तो है ही है, साथ में डिस्टेंस भी है ये, ठीक है। हमने क्या बोला, मिनिमम डिस्टेंस, तो डिस्टेंस भी है ये और साथ में क्या है ये, इसको आप डिस्प्लेसमेंट भी बोलते हैं, ठीक है। तो क्या हो सकता है, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बीच में रिलेशन हो सकता है आपका कि डिस्टेंस जो है वो या तो ग्रेटर देन मिलेगी और या इक्वल टू मिलेगी किसके, डिस्प्लेसमेंट के, ठीक है। अब यहां पर बात हो रही है आपकी स्ट्रेट लाइन मोशन की। किसकी बात हो रही है, स्ट्रेट लाइन मोशन की। बहुत सारे बच्चों को यह लगता है कि स्ट्रेट लाइन मोशन के अंदर डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट हमेशा क्या रहते हैं, बराबर रहते हैं, लेकिन ऐसा है कुछ नहीं। क्यों ऐसा नहीं है, समझने की कोशिश कीजिए जरा। मान लीजिए कि ए से लेकर आप बी तक जा रहे हैं, ए से लेकर आप बी तक जा रहे हैं और यहां से आप चले और यहां तक आप पहुंच गए, ठीक है, ए से लेकर बी तक आप चले गए, तो इस केस में डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, बराबर होगा, ठीक है। इस केस में क्या होगा, ये स्ट्रेट लाइन पाथ है और डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट क्या रहेगा, बराबर रहेगा। लेकिन हमेशा ऐसा जरूरी नहीं है। क्यों जरूरी नहीं है कि क्योंकि मान लीजिए आप ए से लेकर और आप यहां से लेकर यहां तक चले, ठीक है, और यहां से वापस आप यहां आ गए, ठीक है, यहां से वापस आप इस पॉइंट पे आ गए, यानी कि ए से लेकर और बी तक आप गए और वापस सी पर आ गए, तो ये भी तो स्ट्रेट लाइन मोशन है ना, ये कौन सा स्ट्रेट लाइन मोशन नहीं है। ए से लेकर आप बी तक गए, बी से वापस आप ए, आ, सी पे आ गए, तो ये कौन सा स्ट्रेट लाइन मोशन है। लेकिन अगर इसके अंदर बात करें ना तो इसके अंदर आपकी डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बराबर नहीं होगी। इसके अंदर डिस्प्लेसमेंट क्या रहेगा आपका, डिस्प्लेसमेंट रहेगा आपका ए से लेकर सी तक, ठीक है, और डिस्टेंस क्या रहेगा, डिस्टेंस पूरा पाथ आपने कितना कवर किया है, पूरा पाथ आपने कितना कवर किया है। तो ध्यान रखेंगे बराबर हो भी सकता है और बराबर नहीं भी हो सकता, डिस्टेंस मे बी और may not be equal to displacement, ठीक है। क्योंकि अगर आ, मान लीजिए कोई चीज जा रही है आपके स्ट्रेट लाइन मोशन के अंदर, अगर उसने पलटी मार ली, ठीक है, अगर वापस मुड़ गया वो, तो फिर स्ट्रेट लाइन मोशन के अंदर भी डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बराबर नहीं होगा, ठीक है। तो अच्छे से क्या रखेंगे, माइंड में रखेंगे, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Image formed by plane mirror is always, plane mirror के द्वारा इमेज जो है वो हमेशा कैसी बनाई जाती है, ये आपको बताना है क्वेश्चन के अंदर। समतल दर्पण के द्वारा जो निर्मित प्रतिबिंब है वो कैसा होता है, हमेशा कैसा होता है वो। तो आपके घर के अंदर जो आप मिरर देखते हैं ना, ठीक है, डेली आप मिरर का जो यूज करते हैं वो आपका क्या है, प्लेन मिरर है। और आपको पता है प्लेन मिरर के अंदर कैसी इमेज बनती है, प्लेन मिरर के अंदर इमेज जो भी बनती है वो इक्वल साइज की बनती है, ठीक है। जैसे आपका आपका मुख जिस जैसा होता है ना, ठीक है, वैसा ही प्लेन मिरर के अंदर क्या बन जाता है आपका आ, आ, जो मुखड़ा है वो बन जाता है, ठीक है। तो अच्छे से क्या रखेंगे, माइंड में रखेंगे। आ, जो भी इमेज प्लेन मिरर के अंदर बनती है वो कैसी बनती है, वो वर्चुअल बनती है। कैसी बनती है, वर्चुअल बनती है, ठीक है। आपने देखा होगा कि प्लेन मिरर के अंदर जब भी इमेज आपकी दिखाई देती है तो वो सीधी दिखाई देती है, जैसे आप हैं वैसे ही दिखाई देती है। अब ऐसा तो नहीं है कि उल्टी दिखाई देती है, सीधी इमेज दिखाई देती है। और सीधी इमेज हमेशा कैसी होती है, वर्चुअल होती है, ठीक है। तो प्लेन मिरर के अंदर वैसे भी आप क्या रखेंगे, माइंड में रखेंगे, प्लेन मिरर के अंदर जो भी इमेज बनती है, ठीक है, यहां पर प्लेन मिरर की हम बात कर रहे हैं, जितनी भी इमेज बनेगी वो कैसी बनेगी, वो इरेक्ट बनेगी। कैसी बनेगी, इरेक्ट, यानी कि सीधी इमेज ये बना के देगा आपको। इसके अलावा कि कैसी इमेज बनेगी, वर्चुअल बनेगी, ठीक है, कैसी बनेगी, वर्चुअल, यानी कि आभासी इमेज बनेगी। और तीसरा अगर देखें तो इक्वल साइज, कैसी बनेगी, इक्वल साइज की इमेज बनेगी, ठीक है, इक्वल साइज ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है, जैसा ऑब्जेक्ट है वैसी क्या बनेगी, इमेज बनेगी, यानी कि बराबर बराबर इमेज बनेगी, ठीक है। जैसा इमेज आपका मान लीजिए तीन सेंटीमीटर का अगर आपका ऑब्जेक्ट है तो तीन सेंटीमीटर की क्या बनेगी, इमेज बनेगी, और वो भी इरेक्ट बनेगी और कैसी बनेगी, वर्चुअल बनेगी, ठीक है। और अगर प्लेन मिरर के बारे में पूछा जाए तो इसके लिए मैग्निफिकेशन की वैल्यू हमेशा क्या रहती है, वन रहती है, और इसका एम की वैल्यू जो है वो हमेशा क्या रहती है, प्लस की रहती है, ठीक है। अगर मैग्निफिकेशन देखें तो मैग्निफिकेशन अगर देख रहे हैं किसका, प्लेन मिरर का, तो मैग्निफिकेशन प्लेन मिरर के लिए हमेशा क्या रहता है, मैग्निफिकेशन या इसको आवर्धन बोलते हैं। आप क्या बोलते हैं, आवर्धन, ठीक है। तो आवर्धन की वैल्यू हमेशा क्या रहती है प्लेन मिरर के लिए, वो रहती है प्लस वन। क्या रहती है, प्लस वन रहती है। तो ये आपको क्या रखना है, माइंड में रखना है। प्लस का मतलब वर्चुअल इमेज और वन का मतलब इक्वल साइज की इमेज, ठीक है। तो कैसी वर्चुअल और इरेक्ट बनेगी, रियल और इरेक्ट बनेगी, रियल इरेक्ट नहीं बनेगी, वर्चुअल और इरेक्ट आपका आंसर पहले ही आ रहा है, ठीक है, ये ऑप्शन के अंदर। तो क्या बनेगी, वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बना के देगा आपको प्लेन मिरर, ठीक है। वहीं पर अगर कॉन्वेक्स मिरर की बात करें ना, तो कॉन्वेक्स मिरर जो है ना वो भी सेम ही काम करता है, वर्चुअल इमेज बनाता है और कैसी बनाता है, इरेक्ट बनाता है, लेकिन उसका जो मैग्निफिकेशन होता है वो एक से क्या होता है, कम होता है, ठीक है। इमेज जो भी बनती है ना उसके अंदर वो छोटी इमेज बनती है, जैसा ऑब्जेक्ट है आपका वैसी की वैसी इमेज नहीं बनती, उससे छोटी इमेज बनती है, लेकिन वर्चुअल और इरेक्ट बनती है। वहीं पे अगर कॉन्केव मिरर की हम बात देखें ना, तो कॉन्केव मिरर एक ऐसा मिरर है जो सारी तरह की इमेज बना सकता है, ठीक है। वर्चुअल भी बना सकता है, रियल भी बना सकता है, वस्तु से बड़ी या वस्तु से छोटी या वस्तु के बराबर किसी भी साइज की इमेज यह बना सकता है, ठीक है। ध्यान में रखेंगे, अच्छे से क्या रखेंगे, याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, ये बनेगा आभासी और सीधी। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, absolute refractive index of Khalistan is 2.42। 2.42 किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, ठीक है, यानी कि 2.42 पूर्ण अपवर्तनांक है आपका, किस चीज का है, एयर का है, डायमंड का है, क्राउन ग्लास का है या फिर वाटर का है। तो सबका आपको जितना भी यहां पर लिख रखा है सबका आपको माइंड में रखना है, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, इंपॉर्टेंट मीडियम है। अगर लाइट की हम बात करते हैं तो इंपॉर्टेंट मीडियम हो जाता है आपका एयर, डायमंड, क्राउन ग्लास। लगभग आपको इन्हीं चीजों के जो है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पूछे जाते हैं, इन्हीं चीजों के अंदर प्रकाश का परावर्तन, अपवर्तन, इन सब की बात की जाती है, ठीक है। तो अच्छे से क्या रखेंगे, माइंड में रखेंगे। अगर एयर की बात करें तो एयर का क्या होता है, एयर का होता है वन पॉइंट ट्रिपल जीरो थ्री, ठीक है, वन पॉइंट ट्रिपल जीरो थ्री ये होता है एयर का। वैक्यूम का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है ना वो हम वन मान के चलते हैं, ठीक है। वैक्यूम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम वन मान के चलते हैं और वैक्यूम की तुलना में ये दिखते हैं हम जितना भी लिखते हैं, ठीक है। डायमंड का कितना होता है, डायमंड का 2.42 होता है, ठीक है। तो ये दे रखा है जो आपको 2.42, ये किसका है, डायमंड का है। बी ऑप्शन जो है क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। क्राउन ग्लास की अगर बात देखें तो इसका होता है 1.5, ठीक है। और अगर वाटर की बात करें तो इसका होता है 1.33, कितना होता है 1.33। तो ये सारे क्या रखेंगे, याद रखेंगे, ठीक है। One point triple zero three air का होता है, टू पॉइंट फोर टू किसका होता है, डायमंड का, 1.5 किसका होता है, क्राउन ग्लास का, और 1.33 किसका होता है, 1.33 तो वाटर का। अच्छा, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है ना, यही आपको बताता है कि उस मीडियम के अंदर लाइट की स्पीड क्या होगी। जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितना ज्यादा होगा ना, उस मीडियम के अंदर लाइट की स्पीड उतनी ही क्या होगी, कम होगी, ठीक है। तो सबसे ज्यादा जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहां पर दिया गया है वो दिया गया है 2.42 डायमंड का, यानी कि लाइट की स्पीड अगर पूछ लेता बाई चांस आपसे तो डायमंड के अंदर क्या होती है, सबसे कम होती है, और एयर के अंदर यहां पर क्या होती है, सबसे ज्यादा होती है, ठीक है। अगर वैक्यूम के अंदर आप देखना चाहते हैं तो वैक्यूम के अंदर लाइट की स्पीड को आप सी से लिखते हैं, और सी कितना होता है, three into ten power eight metre per second. ये होती है लाइट की स्पीड किसके अंदर, वैक्यूम के अंदर, ठीक है। हालांकि एयर के अंदर भी हम यही मान के चलते हैं क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो एयर का है और जो वैक्यूम का होता है उनके अंदर ज्यादा डिफरेंस नहीं है। ठीक है, वन पॉइंट ट्रिपल जीरो थ्री है तो ट्रिपल जीरो थ्री का डिफरेंस है, पॉइंट ट्रिपल जीरो थ्री का डिफरेंस है, ये डिफरेंस जो है बहुत कम है, इसलिए हम एयर के अंदर भी लगभग लाइट की स्पीड यही मान के चलते हैं, बल्कि एयर के अंदर इससे थोड़ी क्या होती है, कम होती है, ठीक है। लेकिन मान के हम यही चलते हैं, अप्रोक्सीमेट हम यही मान के चलते हैं कि एयर के अंदर भी लाइट की स्पीड यही है, ठीक है, three into ten power eight metre per second. और ये जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है ना, यही आपको बताता है कि कौन से मीडियम के अंदर लाइट की स्पीड कितनी होगी, या आप ये कह सकते हैं कि जिस फैक्टर के कारण लाइट की स्पीड किसी मीडियम में कम होती है उसी फैक्टर को आप रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बोलते हैं। क्या बोला मैंने कि जिस फैक्टर से लाइट की स्पीड किसी मीडियम में कम होती है उसी फैक्टर को आप क्या बोलते हैं, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बोलते हैं, ठीक है। तो लाइट की स्पीड अगर आपको किसी मीडियम के अंदर निकालनी पड़ जाए तो आप क्या करेंगे, C divide by refractive index यानी कि एन कर देंगे, ठीक है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को आप एन से लिखते हैं तो क्या कर देंगे, एन कर देंगे, यानी कि इस फैक्टर से लाइट की स्पीड क्या हो रही है, कम हो रही है, ठीक है। तो अच्छे से क्या रखेंगे, ध्यान में रखेंगे, माइंड में रखेंगे, दिल और दिमाग के अंदर क्या रखेंगे, संभाल के रखेंगे इस चीज को। बी है इसका क्वेश्चन का राइट आंसर, 2.42 किसका होता है, डायमंड का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, what is the total charge of an electric dipole. Electric dipole जो है उसका टोटल चार्ज कितना होता है, उसके ऊपर टोटल चार्ज कितना होता है, विद्युत जो द्विध्रुवीय का कुल आवेश कितना होता है, माइनस टेन होता है, प्लस वन होता है, जीरो होता है या फिर टेन होता है। तो ये जो इलेक्ट्रिक डायपोल है, इसको बोलते हैं इलेक्ट्रिक डायपोल। देखिए मान लीजिए आपके पास दो चार्ज है, ठीक है, दो इक्वल चार्जेस हैं आपके पास, लेकिन अपोजिट हैं। कैसे चार्जेस हैं, दो इक्वल एंड अपोजिट चार्जेस हैं आपके पास, ठीक है, टू इक्वल और अपोजिट चार्जेस। एक मान लीजिए प्लस क्यू है आपके पास और एक मान लीजिए माइनस क्यू है आपके पास, ठीक है। अब इन दोनों को हमने किसी डिस्टेंस के ऊपर रख दिया, मान लीजिए इन दोनों के बीच का डिस्टेंस जो है वो क्या है, ई है। तो ये जो बनेगा ना, इस, इसको क्या बोलते हैं आप, इसको बोलते हैं डायपोल। इसको क्या बोलते हैं, डायपोल बोलते हैं, ठीक है। ये आपका क्या बन गया, डायपोल बन गया। डायपोल का मतलब दो अलग अलग पोल है, ठीक है, एक नेगेटिव चार्ज का है और एक क्या है, पॉजिटिव चार्ज का, और ए डिस्टेंस के ऊपर इनको रखा गया है। तो इनके ऊपर नेट चार्ज की अगर बात करें तो प्लस का जितना चार्ज है उतना ही क्या है, माइनस का है, ठीक है। तो एक दूसरे को क्या कर देंगे, बैलेंस कर देंगे, यानी कि इसके ऊपर नेट चार्ज क्या मिलेगा आपको, ठीक है, नेट चार्ज अगर इलेक्ट्रिक डायपोल पे देखें तो वो क्या मिलेगा आपको, जीरो मिलेगा। क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा, यानी कि नेट चार्ज उसके ऊपर क्या है, जीरो है, ठीक है। तो अच्छे से क्या रखेंगे, माइंड में रखेंगे। सी ऑप्शन जो है क्वेश्चन का क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। In which medium does sound travel faster, यानी कि कौन से मीडियम के अंदर साउंड की स्पीड जो है वो सबसे ज्यादा होती है? गैस के अंदर होती है, लिक्विड के अंदर होती है, सॉलिड के अंदर या फिर वैक्यूम के अंदर। तो अच्छे से माइंड में रखेंगे कि वैक्यूम के अंदर तो साउंड की साउंड जो है वो ट्रेवल कर ही नहीं सकती है, ठीक है। वैक्यूम के अंदर साउंड जो है वो ट्रेवल नहीं कर सकती है। कई बार आपसे जब टेंथ क्लास के अंदर, जब नाइन्थ क्लास के अंदर थे आप, तो साउंड का एक चैप्टर था, उसके अंदर एक फेमस क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे कि अगर मान लीजिए आप, आप और आपके दोस्त चांद के ऊपर चले गए और आपके दोस्त के हाथ से एक हथौड़ा छुट के और प्लेट के ऊपर गिर गया, तो क्या आपको वो साउंड सुनाई देगी? तो आपका आंसर होता था उस टाइम कि नहीं सुनाई देगी, क्योंकि चांद के ऊपर क्या है, चांद के ऊपर कोई इन्वायरमेंट नहीं है, कोई मीडियम नहीं है, और मीडियम नहीं है तो वहां पर साउंड आपकी ट्रेवल नहीं कर सकती है, क्योंकि साउंड क्या है, एक मैकेनिकल वेव है। क्या, कैसी वेव है? यांत्रिक तरंग है। साउंड क्या है कि यांत्रिक तरंग है, मैकेनिकल वेव है। और मैकेनिकल वेव हम उनको बोलते हैं जिनको ट्रेवल करने के लिए मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। बिना मीडियम के वो ट्रेवल नहीं कर सकती है, तो इसलिए वैक्यूम के अंदर साउंड जो है वो ट्रेवल नहीं कर सकती है, इसीलिए वो क्या है, एक मैकेनिकल वेव है, एक यांत्रिक तरंग है, ठीक है। तो वैक्यूम के अंदर तो साउंड की स्पीड कुछ होगी नहीं, क्या होगी, जीरो होगी, ठीक है। वैक्यूम के अंदर ट्रेवल नहीं कर सकती। तो बाकी यहां पर क्या बच गए, तीन बच गए, गैस, लिक्विड और सॉलिड। तो सबसे ज्यादा जो साउंड की स्पीड होती है वो किसके अंदर होती है, सॉलिड के अंदर होती है, ठीक है। सबसे ज्यादा अगर स्पीड ऑफ साउंड का हम क्या बनाए, एक पैटर्न बनाए, स्पीड ऑफ साउंड से लेकर स्पीड ऑफ साउंड का एक पैटर्न हम तैयार करते हैं, तो सबसे ज्यादा किसके अंदर होगी, सॉलिड के अंदर होगी, उसके बाद किसके अंदर होगी, लिक्विड के अंदर होगी, ठीक है, और उसके बाद किसके अंदर होगी, गैसेस के अंदर होगी, ठीक है। और वैक्यूम के अंदर अगर देखें, वैक्यूम के अंदर अगर देखें तो साउंड की स्पीड क्या होगी, जीरो होगी, ठीक है। वैक्यूम के अंदर साउंड की स्पीड क्या होगी, जीरो होगी। वहीं पे अगर लाइट की बात करें ना, ठीक है, अगर लाइट की बात करें, ठीक है, लाइट का भी कई बार पूछ लेता है, तो लाइट की स्पीड सबसे ज्यादा किसके अंदर होती है, सबसे ज्यादा होती है वैक्यूम के अंदर, ठीक है। सबसे ज्यादा लाइट की स्पीड किसके अंदर, वैक्यूम के अंदर, उसके बाद गैसेस के अंदर, उसके बाद लिक्विड के अंदर, और उसके बाद किसके अंदर होती है, उसके बाद होती है सॉलिड के अंदर, ठीक है। तो पैटर्न बिल्कुल उल्टा हो जाता है, लाइट के केस में पैटर्न क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, ठीक है। और लाइट आपको पता है एक नॉन मैकेनिकल वेव है, कैसी वेव है, नॉन मैकेनिकल वेव है। और नॉन मैकेनिकल वेव कौन सी है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव भी है, ठीक है। लाइट एक नॉन मैकेनिकल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ठीक है, ध्यान रखेंगे अच्छे से, क्या रखेंगे, माइंड में रखेंगे। वहीं पर साउंड की अगर बात करें तो साउंड एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है, ठीक है, और वो भी कैसी है, मैकेनिकल वेव है। कैसी वेव है, मैकेनिकल वेव है, ठीक है। अच्छे से क्या रखेंगे, माइंड में रखेंगे, ठीक है। साउंड मैकेनिकल वेव है और लॉन्गिट्यूडनल है, जबकि लाइट क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है और कैसी है, ट्रांसवर्स है, कैसी है, ट्रांसवर्स, ठीक है। अब आप बोलोगे सर ये लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स क्या होती है? लॉन्गिट्यूडनल का मतलब होता है अनुदैर्ध्य तरंग, ठीक है, और ट्रांसवर्स का मतलब होता है अनुप्रस्थ तरंग, ठीक है। अब अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ क्या चीज है, तो अनुदैर्ध्य का मतलब है कि जब आपकी साउंड चलती है ना, तो जो मीडियम, जिस मीडियम के अंदर चलती है उस मीडियम के पार्टिकल जो है ना वो अलोंग द साउंड वेव क्या करते हैं, वाइब्रेट करते हैं।
लेकिन जब लाइट चलती है किसी मीडियम के अंदर तो जो पार्टिकल का मोशन होता है ना, ठीक है, पार्टिकल का जो वाइब्रेशन होता है वो क्या होता है, परपेंडिकुलर टू वेव प्रोपोगेशन होता है, ठीक है। जिस साइड वेव जा रही है उसके परपेंडिकुलर, ठीक है। मान लीजिए इस साइड ऐसे वेव जा रही है लाइट की, तो पार्टिकल का वाइब्रेशन ऐसे रहेगा, ठीक है। लेकिन साउंड के केस में अगर मान लीजिए साउंड ऐसे जा रही है तो पार्टिकल का वाइब्रेशन ऐसे ही रहता है, ठीक है। ध्यान रखेंगे आ, सबसे ज्यादा साउंड की स्पीड किसके अंदर होती है, सबसे ज्यादा होती है सॉलिड के अंदर, ठीक है। सी ऑप्शन जो है क्वेश्चन का क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा, सॉलिड के अंदर, ठोस के अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the value of G. G की वैल्यू क्या है, जी के बारे में हमारा क्वेश्चन पहले ही आ चुका है एक, ठीक है, मैंने वहां पे जी के बारे में आपको बताया था। जी की वैल्यू कितनी होती है, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होती है। ये जो एवरेज वैल्यू जी की हम मान के चलते हैं 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, लेकिन ये वैल्यू जो है ना वो कांस्टेंट नहीं रहती, ये वैल्यू जो है ना वो चेंज होती रहती है, वेरी करती रहती है, ठीक है। जी की वैल्यू जो है वो हम मान के चलते हैं 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, लेकिन जी की वैल्यू जो है ना वो वेरी करती रहती है। अगर आप अर्थ को, अर्थ के सरफेस को छोड़ के और किसी हाइट पे चले गए तो वहां पर जी की वैल्यू जो है ना कम हो जाती है, ठीक है। ऐसे ही अगर डेप्थ के अंदर आप चले गए तो वहां पर जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, और सेंटर ऑफ अर्थ पे चले गए तो जी की वैल्यू जीरो हो जाएगी। वहीं पे अगर देखें सरफेस के ऊपर अगर देखें तो पोल के ऊपर जी की वैल्यू क्या होती है, सबसे ज्यादा होती है, और इक्वेटर के ऊपर जी की वैल्यू क्या होती है, सबसे कम होती है। तो जी की वैल्यू जो है ना ये फिक्स नहीं है, ठीक है, लेकिन हम मान के चलते हैं क्योंकि हमसे जब भी पूछा जाता है जी की वैल्यू क्या क्या होती है तो हम बोलते हैं 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होती है। यही क्वेश्चन का क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा, ठीक है। <clears throat> चलिए, who among the following scientist invented dynamite. Dynamite जो है उसकी डिस्कवरी किसने की है, ठीक है, डायनामाइट की डिस्कवरी किसने की है, तो डायनामाइट की डिस्कवरी करने वाले साइंटिस्ट को कौन नहीं पहचानता, वो कौन थे, एल्फ्रेड नोबेल थे आपके, कौन थे, एल्फ्रेड नोबेल। ये जो है क्वेश्चन का क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा, एल्फ्रेड नोबेल थे, ठीक है। इन्हीं की याद में नोबेल प्राइज चलाया गया है, ठीक है। नोबेल प्राइज जो है देना स्टार्ट किया गया है वो इन्हीं की याद में देना स्टार्ट किया गया है जिन्होंने किसकी डिस्कवरी की थी, डायनामाइट की डिस्कवरी की थी, ठीक है। और डायनामाइट जो है ना एक एक्सप्लोजिव मटेरियल है, कैसा है, एक्सप्लोजिव, यानी कि एक विस्फोटक है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अच्छा, बेंजामिन फ्रैंकलिन की अगर बात करें, बेंजामिन फ्रैंकलिन ने क्या क्या इन्वेंशन किया है, तो बाईफोकल लेंस के बारे में आप पढ़ते हैं, ठीक है। बाईफोकल लेंस वही लेंस है जिसका आप यूज प्रेस बायोपिया को ठीक करने के लिए करते हैं, ठीक है। प्रेस बायोपिया जो हो जाता है, जरा दूरदर्शिता जो है उसके अंदर बाईफोकल लेंस का यूज किया जाता है। बाईफोकल लेंस की जो डिस्को जो इन्वेंशन है वो किसने किया है, बेंजामिन फ्रैंकलिन ने की है। इसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी जो है उसके बारे में सबसे पहला जो कॉन्सेप्ट है वो किसने दिया था, बेंजामिन फ्रैंकलिन ने दिया था। इसके अलावा लाइटनिंग जो कंडक्टर होते हैं आपके, तड़ित चालक जो होते हैं, कई बार आप लगाते हो ना घर के ऊपर ताकि आसमानी बिजली जो है ना वो ना गिरे, तो वो तड़ित चालक जो होते हैं ना वो भी किन्होंने इन्वेंशन किया है, वो भी बेंजामिन फ्रैंकलिन ने बनाया, ठीक है। इसके अलावा अगर रुडोल्फ डीजल की बात करें तो डीजल इंजन जो है वो किन्होंने बताया, रुडोल्फ डीजल ने बनाया। इसके अलावा थॉमस एल्वा एडिसन की बात करें तो आपको पता है लाइट बल्ब जो है उसकी डिस्कवरी किसने किया, उसका इन्वेंशन किसने किया है, थॉमस एल्वा एडिसन ने किया है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे यहाँ पर अच्छे से क्या रखेंगे, माइंड में रखेंगे। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, एल्फ्रेड नोबेल बनेगा। एल्फ्रेड नोबेल जो थे उन्होंने किसकी डिस्कवरी की थी, डायनामाइट की खोज की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, which of the following intermolecular forces enable us to write on black board with a chalk. आजकल तो खैर ये आप देख रहे हैं सामने डिजिटल बोर्ड आ गए हैं, ठीक है, लेकिन पहला का, पहले का जो टाइम था, ठीक है, या कुछ जगह आपका भी टाइम है उसके अंदर ब्लैक बोर्ड का यूज किया जाता है, ठीक है, और ब्लैक बोर्ड और चाक का यूज किया जाता है। तो कौन से फोर्सेज होते हैं जो चाक से हमें ब्लैक बोर्ड पे लिखने में मदद करते हैं? कोहेसिव फोर्सेज होते हैं, एडेसिव फोर्सेज होते हैं, या फिर बोथ ए एंड बी होते हैं, या फिर नन ऑफ these. तो एक बार तो इन फोर्सेज के बारे में समझ लीजिए। कोहेसिव फोर्सेज का मतलब क्या है? कोहेसिव फोर्सेज का मतलब है दो जो सेम तरह के मॉलिक्यूल होते हैं ना, ठीक है, सेम मॉलिक्यूल्स जो होते हैं उनके बीच में क्या लगते हैं, उनके बीच में जो अट्रैक्शन फोर्स होता है उसको क्या बोलते हैं आप, कोहेसिव फोर्सेज बोलते हैं, ससंजक बल बोलते हैं, ठीक है। और जो दो डिफरेंट मॉलिक्यूल होते हैं ना, ठीक है, डिफरेंट मॉलिक्यूल, उनके बीच में जो फोर्सेज लगते हैं ना, उनके बीच में जो अट्रैक्टिव फोर्सेज लगते हैं उनको क्या बोलते हैं आप, एडहेसिव फोर्सेज बोलते हैं, यानी कि आसंजक बल बोलते हैं। अब चौक से हमें बोर्ड के ऊपर लिखना है तो बोर्ड एक मटेरियल है आपका, ठीक है, बोर्ड का जो भी मटेरियल है और एक चौक का मटेरियल है, उनके बीच में कौन से फोर्सेज ज्यादा होने चाहिए। देखिए अगर चौक का अपना कोहेसिव फोर्सेज ज्यादा हुआ तो वो कभी भी बोर्ड के ऊपर चिपकेगा नहीं, क्योंकि अपना कोहेसिव फोर्सेज ज्यादा है उसका। ऐसे ही अगर बोर्ड का अपना कोहेसिव फोर्सेज ज्यादा हुआ तो फिर चौक को वो चिपकने नहीं देगा, ठीक है, या तो चौक चिपकेगा नहीं ऐसे बोले, या फिर बोर्ड चौक को चिपकने नहीं देगा ऐसा बोले। लेकिन बोर्ड और चौक के बीच में अगर हुए एडेसिव फोर्सेज ज्यादा तो चौक जो है बोर्ड के ऊपर चिपक जाएगा, ठीक है। चौक का जो, जो लिखते हैं ना वो बोर्ड के ऊपर, ऐसा नहीं चौक बोर्ड के ऊपर चिपक जाएगा ऐसे, ठीक है, नहीं, जो हम लिखते हैं वो लिखने में हम क्या लगाएंगे, सक्षम रहेंगे अगर एडेसिव फोर्सेस क्या हुए, ज्यादा हुए। तो ध्यान रखेंगे, अच्छे से क्या रखेंगे, याद रखेंगे। बी ऑप्शन जो है क्वेश्चन क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा, यानी कि चौक के द्वारा आप ब्लैक बोर्ड के ऊपर लिख पाते हैं किस फोर्सेस की वजह से, एडहेसिव फोर्सेस की वजह से, यानी कि आसंजक बल की वजह से। कोहेसिव फोर्सेस जो है वो सेम मॉलिक्यूल्स के बीच में लगते हैं, एडहेसिव फोर्सेस डिफरेंट मॉलिक्यूल के बीच में लगते हैं। एक आपने प्रॉपर्टी पढ़ी होगी किसी लिक्विड की जिसको आप क्या बोलते हैं, सरफेस टेंशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सरफेस टेंशन बोलते हैं। लिक्विड के अंदर जो सरफेस टेंशन की प्रॉपर्टी होती है वो कोहेसिव फोर्सेस के कारण होती है। किस कारण होती है, कोहेसिव फोर्सेस के कारण, यानी कि ससंजक बल के कारण होती है, ठीक है। ससंजक बल के कारण जो है लिक्विड के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। इसीलिए वो चाहते हैं कि उनका सरफेस एरिया जो है, सरफेस एरिया क्या रहे, मिनिमम रहे। इसीलिए पानी की जो ड्रॉप है वो स्फेरिकल शेप की बन जाती है, ठीक है, क्योंकि स्फीयर जो होता है ना उसका एरिया क्या होता है बाकी शेप से, अगर सेम डायमेंशन की बात करें तो बाकी शेप से सबसे कम एरिया किसका होता है, स्फीयर का होता है। तो ध्यान रखेंगे, अच्छे से क्या रखेंगे, याद रखेंगे कि वाटर की ड्रॉपलेट जो है ना वो स्फेरिकल शेप की क्यों बनती है, सरफेस टेंशन की प्रॉपर्टी लिक्विड के अंदर क्यों होती है, या फिर चौक जो है वो हम बोर्ड पे लिखने में मदद करता है, कौन से फोर्सेस, एडहेसिव फोर्सेस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, KG metre square per second cube, KG metre square per second cube is represented as follow, यानी किसको रिप्रेजेंट करता है KG metre square per second cube, ohm को करता है, वोल्ट को करता है, वाट को करता है, या फिर जूल को करता है, ठीक है। अगर ध्यान से देखें इसको, KG metre square per second cube है, KG metre square per second cube यहां पर आपको दिया गया है, ठीक है। तो एक काम कीजिए आप, या तो इसको आ, किसी ऐसे तो डायरेक्ट हम नहीं बता पाएंगे किसको रिप्रेजेंट करता है, या तो आपको डायरेक्ट याद होना चाहिए, ठीक है, तब आप बता पाएंगे कि इसके बराबर होता है ये। लेकिन थोड़ा सा इसको तोड़ने की कोशिश कीजिए। अगर इसको मैं तोड़ के लिखना चाहता हूं तो मैं ऐसे लिख सकता हूं इसको, KG metre per second square, KG metre per second square लिख दिया मैंने, और इंटू में क्या आ जाएगा, इंटू में मीटर डिवाइड बाय क्या आएगा, सेकंड आएगा, मीटर डिवाइड बाय क्या आएगा, सेकंड आएगा। अब केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर, इसको आप क्या लिख सकते हैं, इसको आप लिख सकते हैं न्यूटन, क्या लिख सकते हैं, न्यूटन लिख सकते हैं। अगर फोर्स की एफ की बात करें तो एफ इज इक्वल टू क्या होता है, एम ए होता है, और एम ए अब यूनिट बनाएंगे तो क्या बन जाएगा, KG metre per second square बन जाएगा ना। तो इसको आप क्या लिख सकते हैं, न्यूटन लिख सकते हैं। और यहां पे बचा आपके पास क्या गया, मीटर डिवाइड बाय सेकंड बच गया। अब न्यूटन जो मीटर है इसको आप क्या लिखते हैं, इसको आप लिखते हैं जूल, और डिवाइड बाय क्या बच गया, सेकंड बच गया, डिवाइड बाय क्या बच गया, सेकंड। और जूल पर सेकंड को आप क्या बोलते हैं, वाट बोलते हैं, क्या बोलते हैं, वाट बोलते हैं। जूल पर सेकंड यानी कि वर्क डिवाइड बाय टाइम, ठीक है, यानी कि रेट ऑफ डूइंग वर्क क्या हो जाएगा, पावर की यूनिट बनेगी, और पावर की यूनिट क्या होती है, वाट होती है। तो अच्छे से क्या रखेंगे, माइंड में रखेंगे वाट, ठीक है, क्या हो जाएगी, वाट, ठीक है। जूल की बात करें तो जूल बराबर क्या होता है, न्यूटन इंटू मीटर, ठीक है, न्यूटन मीटर बराबर क्या होता है, जूल, न्यूटन मीटर क्या है, जूल, ठीक है, यहां पर न्यूटन मीटर आप देख रहे हैं जूल। वाट बराबर क्या है, जूल पर सेकंड के बराबर है, ठीक है, या फिर न्यूटन मीटर पर सेकंड, ठीक है। वाट को आप ऐसे भी लिख सकते हैं न्यूटन मीटर पर सेकंड, या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हैं जूल पर सेकंड, ठीक है। वोल्ट की अगर बात करें तो वोल्ट क्या होता है, वोल्ट होता है आपका work done divide by charge, यानी कि joule per coulomb, joule per coulomb को आप क्या बोलते हैं, वोल्ट बोलते हैं, ठीक है। अगर ओम की हम बात करें, ठीक है, तो ओम बराबर आप आ, कैसे लिखते हैं, V is equal to I R, formula तो पढ़ा होगा ना, V is equal to I R, ठीक है। R is equal to क्या हो जाएगा, V divide by I हो जाएगा, यानी कि वोल्ट पर एम्पियर, ठीक है। वोल्ट पर एम्पियर को आप क्या बोल सकते हैं, वोल्ट पर एम्पियर को आप क्या बोल सकते हैं, ओम बोल सकते हैं, ठीक है। तो अच्छे से क्या रखेंगे, माइंड में रखेंगे। अच्छा, आ, इसको आपको सीधा डायरेक्ट आपको फंडामेंटल जो यूनिट है ना वो बनानी आनी चाहिए, ठीक है। फंडामेंटल यूनिट के अंदर क्या बनता है, देखिए ये सारी फंडामेंटल यूनिट यहाँ पे यहाँ पर दी गई है, और इससे आपको क्या बनाना है, इससे आपको जो यूनिट बनानी थी वो आपने बना दी। कैसे बना दी, इस प्रोसेस से आपने बना दी, ठीक है, कि आपको थोड़ा बहुत जो आइडिया है वो यूनिट का होना चाहिए, ठीक है। चलिए तो ये थे आज के क्वेश्चन हमारे, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आपने आज के क्वेश्चन जो है ना काफ़ी अच्छे से एंजॉय किया है, काफ़ी अच्छे से आपने पढ़ा है। चलिए तो अब हम मिलते हैं एक और बेहतरीन से सेशन के साथ। Till then take care.